हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। SBI clerk pre की बात कर ले तो PRE EXAM DATES को लेकर काफ़ी न्यूज़ चल रही है कि प्री एग्ज़ाम 10, 11, 12, 13 में कंडक्ट होगा। और अभी देखा जाए तो अभी एसबीआई की तरफ से ना तो कोई ऑफिशियल नोटिस आया है, ना कोई ऑफिशियल डेट आई है कि प्री एग्ज़ाम इन्हीं डेट्स में कंडक्ट होगा। लेकिन ये भी नहीं कह सकते कि इन डेट्स में एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो सकता। अगर अभी देखा जाए तो सिर्फ एक चीज़ पता है कि 31 जुलाई में मेंस एग्ज़ाम है, क्योंकि अभी तक उसको पोस्टपोन नहीं किया गया है। तो आपको अभी हर सिचुएशन के लिए तैयार रहना है कि अगर फर्स्ट वीक में कंडक्ट होता है तो भी आपको तैयार रहना है, और अगर इन डेट्स में तैयार आपका प्री एग्ज़ाम कंडक्ट होता है तो भी तैयार रहना है, क्योंकि वो समय नहीं है कि आप पहले प्री की तैयारी करो उसके बाद मेंस की, क्योंकि इतना समय तो आपको मिलने वाला नहीं है। और अगर दोनों कंडीशन में देखा जाए तो आपका मेंस एग्ज़ाम 31 जुलाई में कंडक्ट हो सकता है। क्योंकि आरआरबी की बात कर लें 2020 की, जब मेंस एग्ज़ाम हुआ था उसके बाद 8 दिन में रिजल्ट देखने को मिल गया था। तो अगर इन डेट्स में भी आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होता है तो भी 7 या 8 दिन बाद हमें प्री का रिजल्ट प्लस मेंस का admit card भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि प्री के साथ मेंस का admit card भी आपको पिछले साल देखने को मिल गया था। इसलिए आप हर सिचुएशन सिचुएशन के लिए तैयार रहिए। आपका टारगेट अगर फाइनल सिलेक्शन है तो आप मेंस की तैयारी साथ में कीजिए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि प्री एग्ज़ाम क्लियर करने से आपको जॉब लग जाएगी। इसलिए आप सिर्फ मेहनत कीजिए, पढ़ाई पर फोकस कीजिए। एग्ज़ाम चाहे फर्स्ट वीक में हो चाहे इन डेट्स में हो, आप अगर तैयारी कर रहे हो तो आपका एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा जाएगा और आपको सफलता भी मिलेगी। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।